हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel easy cooking by Sudha में। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मटर पनीर की बहुत ही डिलीशियस रेसिपी। उम्मीद है कि आज की रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, कढ़ाई मैंने रख दी, हम इसमें डालेंगे एक और हाफ यानी कि डेढ़ बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे आठ से दस कलियाँ लहसुन की, चार से पाँच मैंने हरी मिर्च और एक इंच अदरक ली है। तो पहले इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर कम से कम एक मिनट पका लेंगे। तो फिर से लहसुन जो है हल्का सा पक गया। अब हम इसमें बड़े साइज़ की दो रफली कटे हुए प्याज डाल लेंगे। प्याज को यहाँ मीडियम फ्लेम पर हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक पकाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज जो है हल्का सा पक गया। अब हम इसमें बड़े साइज़ के तीन कटे हुए टमाटर डाल देंगे। तो टमाटरों के बीज जो है मैंने फ्रेंड्स निकाल दिए हैं। तो टमाटरों को यहाँ हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है। तो इसमें हम आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। आप चाहें तो इसे कवर करके पका सकते हैं या फिर ऐसे ही खुला पका सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, टमाटर जो है सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे, इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पेस्ट हमारा तैयार हो गया। तो मैं इसे रख देती हूँ साइड में। तो फ्रेंड्स, इसी कढ़ाई को मैंने दोबारा साफ करके रख दिया है। अब हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। इसके बाद यहाँ पर मैंने एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और चार लौंग ली है, तो इसे भी इसी में डालेंगे। साथ में डालेंगे एक तेज़ पत्ता, तो इसे हम तोड़कर डाल देंगे। फ्लेम को यहाँ बिल्कुल लो रखेंगे। सब्जी में एक अच्छा कलर आए तो सबसे पहले हम डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। बस इसे चला देंगे। फ्लेम को हमें यहाँ बिल्कुल लो रखा है। अगर ऑयल ज़्यादा गर्म हो तो आप यहाँ पर फ्लेम को ऑफ भी कर सकते हैं। इसके बाद ये टमाटर का पेस्ट इसी में डाल देंगे। इसके बाद फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर देंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। चलिए अब हम इसमें मसाले डालते हैं। तो दो छोटे चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च डालेंगे, क्योंकि हरी मिर्च ऑलरेडी इसमें पड़ी हुई है। और दो छोटे चम्मच जो हम इसमें paneer masala डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप छोले बनाए, पनीर बनाए, सांभर बनाए, अगर इससे रिलेटेड आप मसाला डालते हैं ना तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। जैसे आप शादी पार्टी में खाते हैं ना, सेम टेस्ट आएगा। इसके बाद जार को धोकर वन फोर्थ कप के लमसम पानी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को हम यहाँ लो टू मीडियम रखेंगे और मसाले को बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो अब हम इसे कवर कर देंगे और पकने देंगे। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, मसाले को पकते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। थोड़ा थोड़ा ऑयल जो है मसाले से सेपरेट होने लगा है, लेकिन ये मसाला भी पूरी तरह से नहीं पका, इसे अभी हमें और पकाना है। उसके पहले हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप दूध की फ्रेश क्रीम यानी कि मलाई। तो इसके डालने से जो इसका टेक्सचर है एकदम क्रीमी होगा और टेस्ट भी बढ़िया आएगा। इसके बाद हम डेढ़ से दो चम्मच इसमें टोमेटो केचप डाल देंगे। अगर आपको मीठा फ्लेवर थोड़ा सा कम पसंद है तो आप एक चम्मच डालिएगा। फ्लेम को मीडियम कर देंगे, इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया। अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे, इसे कवर कर देंगे और पकने देंगे। तो फ्रेंड्स, मलाई डालने के बाद मैंने इसे पाँच से छः मिनट और पकाया है, लेकिन अभी इसकी जो क्वांटिटी है थोड़ी सी कम हुई, ऑयल भी पूरी तरह से नहीं सेपरेट हुआ है। तो इसे हम दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे।
तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं इसकी क्वांटिटी जो है हाफ हो गई है, ऑयल भी पूरी तरह से सेपरेट हो गया, यानी मसाला हमारा अच्छे से पक गया है।
अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप उबली हुई मटर। अगर आप यहाँ पर फ्रोज़न मटर यूज़ करें तब तो आप ऐसे ही डाल दीजिएगा, लेकिन यहाँ पर मैंने फ्रेश मटर के दाने लिए थे, इसीलिए पाँच से सात मिनट मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर उबाल लिया।
तो वेट में ये 250 ग्राम के लमसम थी। तो अगर आपको मटर कम पसंद है तो आप एक कप भी डाल सकते हैं, ज़्यादा पसंद है तो दो कप भी डाल सकते हैं। एक बात और फ्रेंड्स, जब आप मटर को उबालेंगे, उबालने के बाद जो है मटर को आप गर्म पानी से निकाल कर उसे सादे पानी में या ठंडे पानी में रख दीजिएगा। इससे क्या है, मटर कभी भी श्रिंक नहीं करती, एकदम फ्रेश बनी रहती है। तो फ्रेंड्स, मैंने एक कप पानी डाला है, एक कप पानी जो है हम इसमें और डालेंगे। तो फ्रेंड्स, टोटल मैंने इसमें दो कप पानी डाला है। ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी सी पतली ग्रेवी पसंद है तो आप जो है इसमें ढाई कप पानी डाल सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी सी थिक पसंद है तो आप इसमें डेढ़ कप भी पानी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डेढ़ छोटा चम्मच नमक डालेंगे, क्योंकि आधा छोटा चम्मच नमक जो है हमने टमाटर को पकाते समय भी डाला है। अगर आप नमक थोड़ा सा तेज़ खाते हैं तो दो छोटे चम्मच भी डाल सकते हैं। फ्लेम को मीडियम कर देंगे, इसे कवर कर देंगे। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, ग्रेवी जो है अच्छे से उबलने लगी। यहाँ पर मैंने 450 ग्राम कच्चा पनीर लिया है। अगर आपको फ्राई किया हुआ पनीर पसंद है तो फ्रेंड्स पनीर को आप फ्राई कर लीजिएगा। इसके बाद जो है हल्का सा पानी गर्म कीजिएगा, उसमें थोड़ा सा नमक डालिएगा। फ्राई किया हुआ पनीर जो है उस पानी में रखिएगा। इससे क्या है कि पनीर जो है वो श्रिंक नहीं करेगा, क्योंकि फ्राई करने के बाद जो है पनीर श्रिंक कर जाता है। जब आप उसे गर्म पानी में रखते हैं तो पनीर वैसा ही एकदम सॉफ्ट बना रहता है। इसके बाद हल्के हाथों से हमें इसे हल्का सा चला देना है। अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसे कवर कर देंगे और पकने देंगे। तो चलिए देखते हैं फिर सब्जी को पकते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच गर्म मसाला और एक चम्मच इसमें हम रोस्टेड कसूरी मेथी डाल देंगे, थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे। इसके बाद हल्के हाथों से इसे हम थोड़ा सा चला देंगे। इसके बाद फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। तो फ्रेंड्स, हो सकता है अभी जो है आपको इसकी ग्रेवी जो है थोड़ी सी पतली लग रही हो, लेकिन ये जो है ग्रेवी बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि ये सब्जी अभी बहुत ही गर्म है, बाद में जो है काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। तो पाँच मिनट के लिए मैं इसे कवर कर देती हूँ। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि ग्रेवी जो है कितनी गाढ़ी हो गई है। देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर है, एकदम क्रीमी क्रीमी और बहुत ही लाजवाब बनी है। तो फ्रेंड्स, आप इसे चपाती, चावल, पूड़ी, नान किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही मस्त बनी है। तो फ्रेंड्स, एक बार बनाना बनता है तो फ्रेंड्स बनाइए, खाइए और अपने अनुभव हमसे शेयर कीजिएगा। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ।